ओके हलो ब्रेंड कैसे हो आप सब में वी सी और आप देख रहें बाउन टू इन्विस यूट्यूब चैलंग इस वीडियो में हम इंफोसिस का जो रिजल्ट आया उसको देखेंगे कैसे उसके रिजल्ट है और बाद में हम उसके टेकनिकल एनालिसिस करेंगे और बाद में क् एडियार में क्या चैंजिस आ है वो देखेंगे तो आपको आईडिया है कि आपको इन्फोसिस में करना क्या है तो दोस्तो अब तक आपने अमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि हम ऐसे वीडियो हरो जरुर दिन लेते आते और जो बाजो में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए जिसको आपको हमारी नौटे किसन सबसे पहले मिल जाए और मैं पहले ही बता देता हूँ कि अगर आपको पूरी इंफोर्मेशन चाहिए तो पहले से लेके लाश्ट तक देखे आप बीच में निकल पूर्ड आप इस स्ट्क्चर्पो लॉंग्टर इंवेश्मेंट बाद में इस कमनी की सेल्स देख लेते तो इसकी शांट नायंतरी परेशन बाद में इसकी नेट डेप टु एकूरी रिएंट तो नेगट्यू देप्ट से पितनी ज्यादा डेप्ट नहीं है या तो जीरो बाद में pledge promoter holding देख लेते तो pledge promoter holding भी 0 है मतलब एक अच्छी quality यह company है अब हम इस company का valuation देख ले तो expensive valuation पे आल फिलाल यह trade कर रहा है बाद में इस company की PE देख ले तो इस company की PA 20.28 बाद में ROC देख ले तो ROC 41.20 है बाद में ROE देखते तो ROE 25.61 तो मतलब इगे आए कि एक अच चुक है इस company के final sale के उपर तो पहले हम इस company का quarterly quarter result देख लेते तो इस company जो net sales किया है पिछले quarter से इस quarter में तो उसमें 2.05% की upside दिखाई दे रही है बाद में इसमें net profit देख ले तो पिछले quarter से इस quarter में 10.90% की upside दिखाई दे रही है जो की एक अच्छी बात होती है बाद में हम इस company के operating profit margin देख ले तो उसमें भी 0.20% की upside दिखाई दे रही है जो भी एक अच्छी बात है तो यह हो गया quarterly quarter result तो यह भी एक अच्छी आई है तो मतलब एक अच्छा result इसमें आया अब हम इसके year to year quarterly result देख लेते अब हम आ चुके year to year quarterly result के ऊपर तो आप इसमें net sales देख है जो की एक अच्छी बात होती है किसी भी company के लिए बाद में net profit देख लेतो net profit 23.50% की upside दिखाई देख लेते तो जिसमें 1.95% की upside दिखाई देख लेते जो भी एक अच्छी बात है इन simple हम result देख रहे है इनफूस का तो बहुत अच्छा या हुगा है तो no doubt इसमें आपको Monday upset देखने को मिल सकती है लेकिन उससे पहले आपको थोड़ी technical analysis भी करना पड़ेगा तो इसके लिए हम चलते है technical analysis की ओर तो अब हम आ चुके Infosys के चार्ट के उपर तो पहले देख लेते कौन से इसके support होंगे कौन से इसके resistance होंगे और कहां तक यह जा सकता है तो अगर मैं हाल फिलाल की price की बात करूँ तो हाल फिलाल की price is 738, 738 no doubt इसका result अच्छा है या तो Monday gap up open होने के बाद अप जाएगा लेकिन उसको कितना अप जाएगा वो भी आपको देखना पड़ता है तो no doubt आपको एक upset देखने को मिलेगी Monday मतलब एक gap up opening देखने को मिलेगी Monday बाद में क्या होता है वो तो आपको live market में ही पता चलेगा तो gap up opening हो सकती है Monday बाद में अगर देखे तो gap up opening होने के बाद यह कितना अप जा सकता है तो gap up अगर opening होई और upset लेकर गया है मतलब यह Monday की बात नहीं है यह आगया आने वाले future की बात है तो जो मेरा पहला resistance होगा वो होगा 825 का level और उसको break करके अगर यह उपर निकल जाता है तो बाद में जो मेरा final resistance होगा वो सारे 800 का होगा तो इसको थोड़ी बात की बात है लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने यह दो point जो करके मैं यह rising resistance line बनाई है तो आप भी अपने चार्ट में इसको लगा सकते हो लेकिन पहली यह दो level को break होके उपर जाये तब तो यह हो गए हमारे resistance की बात अगर मैं support की बात करूँ क्योंकि ऐसा नहीं होता कि result अच्छा है तो यह अप ही जाएगा ऐसा नहीं होता कभी-कभी आपने देखा होगा कि result अच्छा है फिर भी यह downside चाता है और मैं इसका आपको क्या है कि example भी दिखाऊंगा तो बाद में अगर ही मान लेते कि ओपर गया और बाद में नीचे आ गया तो जो हमारा पहला support होगा यह line होगी तो यह होगी 750 से लेकर 755 तक तो अगर यह उपर जाके नीचे आता है तो जो हमारा पहला support होगा वो यह line होगी अभी यह मैं क्यों बोलोगी यह नीचे है इसके तुकि gap up open होगा side gap up opening होगी मैरे को personally लगता है कि gap up opening होगी तो इसके लिए मैं इसको क्या है कि support बोल रहा होगी वो सकता है Monday इसको gap up opening करके उपर चला जाए बाद में नीचे आए तो इस पे यह क्या है कि support लेके उपर जा सकता है अगर यह इसको भी break करके नीचे आ गया तो दूसरा हमारा support होगा होगा 707 का level अगर यह इसको भी break करके नीचे आ गया तो जो हमारा आखरी and final support होगा होगा 660 का level तो जो यह support हो अपने chart पे लगा सकते हो और एक बार retrace करने नीचे है, बाद में इस लेवल के आसपास, जो मैंने बता है, 750 के आसपास का जो लेवल है, वहाँ से फिर से अगर उपर जाने का कोई sign देता है, तो मैं personally इसमें buy कर सकता हूँ, और मैंने जो आपको बोला था, कि आपको मैं example दिखाऊंगा, कि एक ऐसा हो है, तो इसमें आपको एक downside देखने को मिले है, अगर मैं इसको one day के चार्ट पे ले जाता हूँ, तो आप देखे कितनी बड़ी candle है, मतलब gap up कितना हुआ था, बाद में आपको इतनी बड़ी एक red candle देखने को मिले है, तो example आपके सामने, result अच्छा है, gap up हुआ है, फिर भी यह नीचे आ रहा है, तो इसका मतलब यह नहीं होता कि कोई भी company का result अच्छा आए, तो वो अप ही जाने लगता है, नहीं, आपको ऐसा लगता है, लेकिन इसा होता कभी-कभी ही है, most of the time, मतलब जो भी हो रहा है, आप आगे से predict करें, वो अच्छी बात है, लेकिन वो इसा ही आपको कुछ देखना है, कि लाइव चार्ट में क्या हो रहा है, मैं क्या बोल रहा हूँ कि इसलिए मैंने वहो जो लेवल था, 750 का लेवल, वह परस्नली मेरे लिए इमपोर्ट है, तो ऐसा हो सकता है, सेम ऐसा ही आपको क्या है, कि मंडे रेकने को मिले सायद, अगर बहुत ज्यादा gap up opening हुई, तो बाद में ऐसा scenario आपको देखने को मिल सकता, अगर normal gap up opening हुई, तो आपको सायद, वहां से upside भी मिल सकते, तो जो होगा वो live chart में हम देखेंगे, तो दोस्तों, ये वीडियो में आपको कहीं भी ऐसा लगा हो, कि मेरे को थोड़क knowledge मिला है, और ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छी लगी हो, तो प्लीज जारो like, comment and subscribe कर देना, आप like, comment करोगे, तभी तो में motivation मिलेगा, और ऐसे वीडियो आगे लिखेंगे, तो प्लीज जारो like, comment and subscribe कर देना, चलिया मिलते अपने next वीडियो में, तब तक के लिए टटा, गुडब जईए इन